एक तो शास्त्रीय कथाएं हैं, दूसरी लोक कथाएं हैं जो साहित्य को और आगे बढ़ाती हैं। आज की इक्कीसवीं सदी में तो लोक साहित्य और लोक गीतों का साहित्य ये अलग विधा हो गई है। इसमें लोग नए प्रयोग भी कर रहे हैं जिसमें बेस वही है और प्रयोग नए नए हो रहे हैं, उपमा उपमान नए हो रहे हैं, व्यंजना नई हो रही है।
जगुड़ी जी ने आपसे कहा था कि लोक मतलब सिर्फ गांव के लोग नहीं। मान लीजिए उन सब लोगों को जिसको आप नहीं जानते हैं, नहीं देखते, उसको छोड़ दीजिए। फिर भी जैसे हमारा लोक है तो लोक मानस क्या गांव से आगे बढ़ के कस्बे में नहीं है, शहर में नहीं है, महानगर में नहीं है, हर जगह लोक मानस है। जहाँ लोक वहाँ मानस, जो शहर में है वो भी लोक है। तो जो लोक, लोक में हम यहाँ पर धरती की बात नहीं कर रहे हैं, मनुष्य की बात कर रहे हैं। तो जहाँ मनुष्य है और जब उसके अंदर ऐसा दुख होगा जो किसी भी बड़े से बड़े इलेक्ट्रॉनिक या किसी डॉक्टर की दवाई से नहीं सही होगा, वो लोक के उस गीत से सही हो जाता है। कई बार डॉक्टर्स को हमने देखा है कि इसका प्रयोग करते हैं कि किसी का की मानसिक अवस्था अच्छी नहीं है तो संगीत से उसको ठीक करते हैं।
लेकिन लोक गीतों से मतलब ये लेते हैं जिसमें मिट्टी की खुशबू हो, गांव गंवई का अंदाज हो, उसे वो लोकगीत मानते हैं। ऐसे तो लोक का गीत तो बहुत पॉपुलर अगर माने कि लोक संगीत, तब तो बॉलीवुड का म्यूजिक सबसे ज़्यादा और गीत सबसे, लेकिन उसमें कुछ नहीं हासिल होता। साठ, सत्तर, अस्सी के दशक तक तो जो गाने आ रहे थे, जो कविताएं आ रही थी, उन्होंने बहुत अच्छा असर छोड़ा। और आज की नई पीढ़ी जब बच्चे होते हैं तो उनको शायद पुराना फिल्मी संगीत पसंद नहीं आता, लेकिन जैसे जैसे वो बड़े होते हैं समझ आती है, उनको लगता है कि दिल लगाना, दिल लेना और दिल देना क्या होता है, तो उन्हें वो अस्सी के दशक का संगीत और गीत अच्छे लगने लगते हैं, मतलब समझ में आने लगते हैं। लेकिन जब तक वो पुराना, अब तक तो अब जो फिल्में आ रही हैं उनके जो गीत आ रहे हैं, अगर हम उसको लोक की भावना माने तो उसका कोई मतलब नहीं निकलता। धक्कम धक्का हुआ, प्यार बड़ा पक्का हुआ, इसका कोई मतलब नहीं निकलता। और न तूने सिग्नल देखा न मैंने सिग्नल देखा, एक्सीडेंट हो गया, रब्बा रब्बा, इसका क्या मतलब निकलता है। लेकिन जो लोकगीत है, आज भी जय जय भैरवी असुर भयामनी और कई सारे ऐसे गीत हैं जो आज भी लोगों के दिल में बसे हैं।
नहीं नहीं, लोकगीत तो इसीलिए लोगों के दिल में बसे हैं ना। आप अभी भी अगर उसको कहते हैं तो आपके दिमाग में ये बात आती है कि ये दुनिया एक है, है ना? कि अब जय जय भैरवी छोड़ दीजिए, वो लोकगीत नहीं, वो एक तरह से शास्त्रीय गीत है।
हम्म।
लेकिन बहुत सारे ऐसे लोकगीत हैं जो चक्की पीसती हुई औरतें गाती हैं, हाँ, सुबह में गाती हैं, प्राती गाती हैं, बारह मासा चौमासा, जो बारह महीना हमारा कैसे कटेगा, हमारे पति घर में नहीं है, कहीं से कोई ले आने वाला नहीं है अनाज, तो हमारा जीवन कैसे कटेगा।
पराती गाती हैं या उदासी गाती हैं, बारह मासा, चौमासा, चैती।
ये सब जो है इसको सुन के शहर के भी लोग द्रवित होते हैं और उन्हें समझ में आता है कि ऐसी भी हमारे यहाँ को भी दुनिया रही है, जबकि लोग प्रतीक्षा करता था कि हमारे बाहर से कमाने वाले आए तो हम कुछ खाएं, और ये गीत में कहा जाता है। हाँ, तो ये लोकगीत तो है ही।